दिल्ली के पीरागड़ी इलाके में गुरुवार सुभा एक फैक्टरी में भीशन आग लग गई बिल्डिंग का कुछ हिस्सा जोरदार धमाके के कारण गिर गया इसके चलते बैटरी बनाने वाली कमपनी को काया की फैक्टरी में मौजूद लोगों समेट कई दमखल कर्मी भी फस गए थे अधिकारियों ने बताया कि कुल 14 लोग इस मामले में घायल हुए है आग पर काबू पा लिया गया है रेस्क्यो आपरेशन के दौरान एक जोर का धमाका हुआ और बिल्डिंग का कुछ हिस्सा गिर गया इसके बचाव में काम में जूटे कुछ दमखल कर्मी भी वहाँ फस गए EuroReport, India First News खबरों में बने रहने के लिए बैल आइकन दबाईए और India First News को सब्सक्राइब पीछे और हमारी एप्रिकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउन्लोड भी करें